आपने कभी सोचा है भगवाशी भाला जी उपर तिरुमल अमेस्तित है तो माता पद्मावती जी नीचे तिरुपती में क्यूं है नमश्कार मित्रों स्वागत है आपका भारत भूमी में आज आपको माता पद्मावती जी का मंदिर का दर्शन बाहर से ही कराने वाली हूँ दर्शन कर लेजिएगा अगर आपने नहीं किया है तो पद्मावती माता जी का मंदिर है तिरुपती में बात मैं आपको संक्षिप्त में नहीं बता सकती, शौटकट में बताऊंगे, क्योंकि अगर पूरी तरह से बोलने बैटे तो वीडियो बहुत लॉग हो जाएगा, माता जी का विवाह भगवानशी बाला जी से हुआ, मैंने उस मंदिर को दिखाया है पिछले वीडियो में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएगा, लिंक मिल जाएगा नहीं तो चैनल में जाएगा, आपको मिल जाएगा, भगवानशी बाला जी के साथ विवाह करने के बात, परवत पर चड़ कर जाते हैं, मैंने वो भी अप्लोड करके रहा है दो साल पहले, परन्तु मैं बताऊ जरूर और डिस्क्रिम्शन बॉक्स में लिंक पर दूंगी, आप वो भी चक कीज़ेगा, तो उस परवत से होकर दिरुमला जाते हैं, कुछ दिन गुजारते हैं, माता लक्ष्मी जी कुल्णूरू में रहकर तपस्या करती रहती है, तो बात जाकर नारत जी माता लक्ष्म लक्ष्मी को आता है क्रोध, तो उन्हें ढूंते हुए माता तिरुमला जाते हैं, और उनको माता पद्मावती जी के साथ देखकर क्रोधित होते हैं, आप तो मेरे लिए इस प्रत्वी पर आये थे, तो आपने विवाह कैसे कर लिया, ये मा लक्ष्मी जी कहती है, मित्रों ये ही है, देखेगा माता पद्मावती जी का मंदिर, अंदर विडियोग्राफी बिल्कुल अलाउड नहीं है, इसलिए बाहर से ही मैं आपको दर्शन करा रही हूं, मित्रों यहां पर कमल का पुष्प चराते हैं, तो मैंने कहा कि माता लक्ष्मी रोधित होती हैं, और उन के पास जाओं, ये बात सुनकर माता लक्ष्मी जी को और भी जादा क्रोध आता है, दोनों माता ही जगड़ा करने लगती हैं, ये देखकर भाला जी भगवान किसको समझाओं, ये कहकर पीछे चले जाते हैं, कुछ कदम पीछे जाकर मूर्थी बन जाते हैं, जो अभी ये मूर्थी है न, मंदिर में, वो स्वयव स्ववाण जी मूर्थी स्वरूप में विराजमान है, ऐसा कहते हैं, भगवान स्व्वाण श्री बाला जी को स्वरूप में देखकर, दोनों माता ही विलाब करने लगती हैं, तभी वहाँ पर देवर रशी नारजजी और एक महान तपस्वी आते हैं उन तपस्वे का नाम मैं अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगे आपको तो वो कहते हैं कि पाला जी का ये लिला था तो उनका लिला अभी समाप्त हुआ है देवरशी नारत जी माता लक्ष्मी जी को अपना एक अंश यहां पर छोड़कर वैकुंट ज ऑता जी का जो ये मंधिर है ना ये मा पदमावती जी का तपस्थली है और मंधिर के अंदर जो मूर्ती है मा पदमावती जी का वो उबर मा ने अपना एक अंश छोड़ा था वो पानी में से होते हुए यहां आकर रुखा है ऐसा केहते हैं जहरने में से यानि उपर किसी सुरंग मारक से जहरने में से होते हुए इस पास में ही एक सरोवर है वहाँ पर आया है वो मूर्ति ऐसा कहा जाता है डीटेल में आपको एक और vlog में ज़रूर बताओगी अगर आप सुनना चाहते हैं तो जरूर कमेंट कीजेगा